Coming like a Hellcat.
एपिसोड के स्टार्टिंग में सीन हमें मिसलिन का दिखाया जाता है, जो कि अपने मॉम को ढूंढ रही थी। वहीं दूसरी ओर हमें युआन दिखाई देती है, जो कि एक गेम खेल रही थी। तभी वहाँ वेची आ जाता है। तभी युआन वेची से कहते हैं, तुम यहाँ क्या कर रहे हो? वेची कहते हैं, मैं तुम पर नजर रखने के लिए आया हूँ, क्या तुम्हें याद नहीं है कि तुम बीमार हो? युआन कहते हैं, मैं बस यहाँ घूमने और नाश्ता करने के लिए आई थी। मैं फैंटम पीच ब्लॉसम का इंतजार कर रही हूँ मेरे मिस्टर राइट को ढूंढने के लिए। तभी वेची कहता है, क्या? कौन है वो और कहाँ है वो और तुम उसके साथ कितने समय से हो? तभी युआन कहते हैं, मेरे मन में उसके लिए भावनाएं हैं, मुझे पूरा यकीन नहीं है कि मैं उसे पसंद करती हूँ। वेची कहता है, क्या होगा अगर तुम्हारे मन में उसके लिए भावनाएं होगी? युआन कहती है, तो मैं उसे बता दूंगी, अगर तुम मेरे दोस्त हो तो मेरे साथ चलो और साढ़े आठ बजे हमें पता चल जाएगा कि मैं उसे पसंद करती हूँ या नहीं। तभी वेची उसे वहाँ से ले जाता है। सीन हमें मिस लिन का दिखाया जाता है, जो कि अभी भी अपनी माँ को ढूंढ रही थी और उसके पैर में चोट भी लग गई थी। तभी लैंगलैंग वहाँ आ जाता है और उसके पैरों की तरफ देखता है जहाँ पर उसे चोट लगी हुई थी। तभी लैंगलैंग मिस लिन को उठा लेता है। मिस लिन कहती है, मुझे जाने दो। अब सीन युआन और वेची का दिखाया जाता है, जहाँ युआन वेची से कहती है कि तुम्हें क्या हुआ है, मैंने तुम्हारा क्या बिगाड़ा है और मुझे बताओ कि मैंने क्या गलत किया है। तभी युआन उसका हाथ झटकते हुए कहती है, रुको, मैंने कहा रुको। वेची कहता है, मुझे समय की कमी है, आज रात के बाद तुम किसी और के साथ हो सकती हो, मैं अब और इंतजार नहीं कर सकता। युआन, मैं तुम्हें पसंद करता हूँ। तभी किसी का धक्का लगने से वेची युआन के गले लग जाता है। तभी युआन दूर हटते हुए कहती है, तुमने क्या कहा? वेची कहता है, कुछ नहीं, मैंने कहा था कि आतिशबाजी आकर्षक है। तभी युआन उसके करीब जाकर कहती है कि मैंने सब कुछ सुन लिया। अब सीन मिस लिन और लैंगलैंग का दिखाया जाता है, जहाँ लैंगलैंग कहता है, क्या तुम अपनी माँ को खोज रही थी? तुम इंक रीडिंग कर सकती हो तो तुम उसका प्रयोग क्यों नहीं करती? मिस लिन कहती है, मैंने अपने फादर से वादा किया है कि मैं अपनी माँ को ढूंढने के लिए उसका प्रयोग नहीं करूंगी। लैंगलैंग कहता है, तुम सच में उसके कंट्रोल में हो, मेरा मतलब है क्या वो तुम्हारे पिता है? कोई बात नहीं, अब से मैं तुम्हारा ख्याल रखूंगा। तभी मिस लिन कहती है, मुझे एक माँ की जरूरत है, लेकिन तभी लैंगलैंग कहता है, मैं तुम्हारी माँ बनने की कोशिश नहीं कर रहा हूँ। अब सीन वेची और युआन का दिखाया जाता है, जहाँ युआन कहते हैं, ये अपने प्यार का इजहार करने के लिए बिल्कुल सही समय है और तुम वहाँ क्यों बैठे हो? तभी वेची कहता है, वहीं रहो और चुप हो जाओ, मुझ पर ध्यान देने की जरूरत नहीं है और मुझे अकेला छोड़ दो। तभी युआन कहते हैं, तुमने कहा था कि तुम मुझे पसंद करते हो। वेची कहता है, मैंने कहा कि इसे भूल जाओ। युआन कहते हैं, बिल्कुल नहीं, मुझे पहली बार किसी ने कन्फेस किया है।
तभी वेची कहते हैं, तुम ऐसे बर्ताव कर रहे हो जैसे कुछ हुआ ही ना हो। तभी युआन कहती है, मेरी धड़कन की वजह से मैंने मैंने अपनी भावनाएं खा ली। मेरे अंदर कभी भी किसी के लिए कोई भावनाएं नहीं आई, इसीलिए मैं नहीं कह सकती कि मैं तुम्हें एक दोस्त की तरह देखती हूँ या एक साथी के रूप में। तुम बहुत सारी डेट्स में असफल रहे, इसीलिए तुम्हें इसका ज़्यादा अनुभव होगा। तभी वो एक कठपुतली को लेती है और कहती है कि क्या उसे मुझसे पहली नज़र का प्यार हुआ या समय के साथ आपके अंदर प्यार पैदा हुआ। तभी वेची वहाँ एक कठपुतली लेकर आता है और कहता है कि अपना मुंह बंद करो, सच्चाई यह है कि मैं तुम्हारे बारे में तब से सोच रहा हूँ जब मुझे तुम्हारी धड़कन के बारे में पता चला। मैं चाहता हूँ कि तुम सुरक्षित रहो और किसी के झांसे में ना आओ। तभी वेची कहता है, लगभग साढ़े आठ हो गए हैं, फैंटम पीच ब्लॉसम के खिलने का समय हो गया, क्या तुम्हें जाना नहीं है? युआन कहते हैं, तुमने कहा कि तुम मुझे पसंद करते हो, क्या तुम मेरा इंतज़ार करोगे? मुझे पता लगाने की ज़रूरत है कि मैं कैसा महसूस करती हूँ। मैं तुम्हारा समय बर्बाद नहीं करूँगी, मैं जल्दी वापस आऊँगी और तुम्हें इस बारे में बताऊँगी। वेची कहता है, ठीक है। अब सिन पेन का दिखाया जाता है जो कि पीच ब्लॉसम फेस्टिवल स्टार्ट कर देता है और वहाँ पे बहुत सारी पीच ब्लॉसम की पत्तियाँ उड़ने लगती है और साथ में बटरफ्लाई भी। अब सिन लीमियन का दिखाया जाता है जो कि पीच ब्लॉसम फेस्टिवल देख रहा था। तभी मिस मैंगसी वहाँ आ जाती है। ये लो तुम्हारा वॉलेट, तुमने इसे नीचे गिरा दिया था और मैं तुम्हें ऑथमेटिक केक्स के रूप में नहीं देखती। अगर वो तुम्हें पसंद नहीं है तो मैं उसे नहीं लूँगी, हालांकि वो एक साल के लिए पर्याप्त है। तभी लीमियन कहता है, तुमने मुझे किस किया और कुछ लेकर भी नहीं आई, क्या तुम पागल हो? लेकिन तुम्हें वो पसंद नहीं है, इसीलिए मैं इसके बजाय तुम्हारे लिए ये लेकर आई हूँ। तभी वो उसे खोल कर देखता है और कहता है, तुम मेरे लिए ये लाई हो, यह निश्चित रूप से एक महिला के लिए है। तभी मिस मैंगजी कहते हैं, मैंने ऐसा इसीलिए किया क्योंकि तुम हमेशा जीतना पसंद करते हो। तभी लिमियन कहता है, कोई ज़रूरत नहीं है, मेरे पास पहले से ही टॉप प्राइज़ है, एक पत्नी जो पूरी तरह से भुक्कड़ है, इसीलिए मुझे और टॉप प्राइज़ नहीं चाहिए। तभी मिस मैंगजी कहते हैं, तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई? तभी लिमियन वहाँ से भाग जाता है। मिस मैंगजी भी उसके पीछे पीछे भागती है। अब सिन वेइची का दिखाया जाता है जो कि खड़ा था। तभी उसके हाथ से रेड स्ट्रिंग निकलने लगती है जिसे वेइची देखता है, जो कि जोयुआन की रेड स्ट्रिंग से जुड़ जाती है। तभी वेइची कहता है, ये हो सकता है क्या मैं और जोयुआन? वहीं दूसरी ओर युआन कहती है, साढ़े आठ हो चुके हैं पर अभी तक फैंटम पीच ब्लॉसम नहीं दिखा है। तभी पेन वहां आ जाता है और कहता है, क्या तुम पागल हो, इसे तुम अकेले नहीं देख सकती। तुम जिसके बारे में सोच रही हो तुम्हें उसके साथ आना चाहिए था और इसके अलावा तुम्हें ये सब करने की कोई जरूरत नहीं है। युआन कहती है, पर क्यों? तभी वो अपने हाथ से निकल रही रेड स्ट्रिंग को देखती है और कहती है, ये रेड स्ट्रिंग और भी रेड क्यों हो रहा है?
पेन कहता है, मैंने तुम्हें बताया था, जब कोई जोड़ा प्यार में होता है तो ये रेड स्ट्रिंग और भी रेड हो जाते हैं। तभी युआन कहती है, प्यार में? पेन कहता है, तुम्हें अभी भी समझ नहीं आया? मुझे बताओ, जब वेजी ने तुम्हें अपने प्यार का इजहार किया तब तुम्हें कैसा महसूस हुआ? युआन कहती है, मैं खुश हुई। पेन कहता है, क्या तुम वेजी को भी खुश देखना चाहती हो? युआन कहती है, हाँ। पेन कहता है, और अगर वेजी तुम्हें पसंद करता है? युआन कहते है, इसका मतलब मैं भी उसे पसंद करती हूँ। तभी युआन पेन के गले लग जाती है और कहती है, धन्यवाद मास्टर। तभी वेजी उन दोनों को गले लगते हुए देख लेता है। तभी उसे युआन की बातें याद आती है जिसने कहा था कि मेरे मन में उसके लिए भावनाएं हैं, पर मुझे पूरा यकीन नहीं है कि मैं उसे पसंद करती हूँ। तभी वेजी उन दोनों की बातें सुनता है जहाँ युआन कह रही थी कि आप मुझे अच्छी तरह से जानते हैं मास्टर। तभी पेन कहता है, लेकिन ऐसा मत सोचो कि भाग्य का बंधन आपके रिश्ते को सुरक्षित करता है। तुमने जूनियर लॉर्ड से पंगा लिया है, लेकिन तुम्हें ये तक नहीं पता कि इसे समाप्त कैसे करना है। युआन कहते हैं, मैं ये सब कर लूंगी, पर इस सब की शुरुआत तो आप ही ने की और आप ही ने हम दोनों पर भाग्य का बंधन डाला। वैसे भी अब कुछ नहीं किया जा सकता। चिंता मत करो, मैं अपनी बात को बहुत अच्छी तरीके से बता दूंगी और मैं इसे अच्छी तरह से समाप्त कर दूंगी। तभी वेजी उन दोनों की बातों को गलत समझ लेता है और उदास होकर वहां से चला जाता है। अब सीन थोड़ी देर के बाद का दिखाया जाता है जहां वेजी यॉन का इंतजार कर रहा था। तभी यॉन वहां आ जाती है। तभी यॉन वेजी से कहते हैं, मैं यहाँ आ गई और अब मेरे पास जवाब है। वेजी कहता है, अब इसकी आवश्यकता नहीं है। यॉन कहते हैं, तुम्हारा क्या मतलब है? वेजी कहता है, अब मैं कुछ और जानना चाहता हूँ। क्या तुम मेरे पास इसीलिए आई क्योंकि तुम हमारा बंधन तोड़ सको? युआन कहती है, नहीं, मैं समझा सकती हूँ। वेजी कहता है, क्या समझाओगी? तुम अपनी धड़कन की बीमारी की वजह से किसी को भी पसंद नहीं कर सकती। अगर मैं तुम्हारी जगह होता और किसी ऐसे व्यक्ति के बंधन में बन जाता जिसे मैं पसंद नहीं करता हूँ तो मैं भी उससे छुटकारा पाना चाहता। लेकिन क्या तुम्हें झूठ बोलना पड़ा मेरे साथ अपना नाता तोड़ने के लिए? युआन कहते हैं, मैं स्वीकार करती हूँ कि शुरुआत में मैं तुम्हारे पास आई, लेकिन मैं अब ईमानदारी से। तभी वेजी कहता है, तुमने मेरे मित्र होने का दावा किया और सच बताना, जब से हम मिले हैं तब से कभी मैंने तुम्हें परेशान किया है? तभी युआन कहते हैं, मैं इसके लिए माफ़ी मांगती हूँ, लेकिन क्या आप जानना चाहते हैं कि मैं कैसा महसूस करती हूँ? तो ठीक है, आज मैं तुमको बता देती हूँ। मुझे तुमसे हमेशा जलन होती है क्योंकि तुम प्यार करने के लिए स्वतंत्र हो, लेकिन मुझे अपनी भावनाएं छुपाए रखनी पड़ती है। इसीलिए अब से मैं अपने आप को प्यार करने की अनुमति देती हूँ। वेजी कहता है, भले ही तुम्हें इसके लिए मरना पड़े। युआन कहती है, हाँ। वेजी कहता है, ठीक है, बहुत अच्छा, तुम उसके लिए मरने के लिए तैयार हो। तभी वेजी चिल्लाते हुए कहता है, क्यों उसकी जगह मैं नहीं हो सकता? तभी युआन कहते है, तुम किस बारे में बात कर रहे हो? तभी वो उसे किस करता है।
तभी चारों तरफ पीच ब्लॉसम के फूल खिलने लगते हैं। तभी वेजी उससे दूर हटते हुए कहता है, कोई प्रतिक्रिया नहीं, मेरे ख्याल से तुम्हारे मन में मेरे लिए कोई भावनाएं नहीं। तभी वो जाने लगता है और युआन के हार्ट में पेन होने लगता है। तभी वेजी जाते हुए कहता है कि हमारे लिए बस इतना ही, मेरे पास दोबारा कभी मत आना। तभी वेजी वहां से जाता है। तभी युआन नीचे गिर जाती है और उसके मुंह से खून निकलने लगता है और वो बेहोश हो जाती है। अब सीन युआन के भाई का दिखाया जाता है जो कि मार्शल आर्ट प्रतियोगिता का रिजल्ट देख रहा था। तभी वो शॉक्ड हो जाता है। सीन हमें युआन का दिखाया जाता है जो कि बेहोश होती है। तभी वो जाग जाती है। तभी पेन कहता है तुम जाग गई। युआन कहती है मास्टर आप यहाँ हैं। तभी पेन कहता है और कौन हो सकता है। वेजी गुस्से में वहां से चला गया, इसीलिए तुम दोनों के भाग्य की डोरी गायब हो गई है, इसीलिए तुम्हें इसके लिए बधाई। तभी युआन कहती है अपनी बकवास बंद करो। तभी वेजी कहता है क्या तुम वेजी के पास इसीलिए नहीं गई थी क्योंकि तुम भाग्य की डोरी तोड़ना चाहती थी? तो तुमने ये कर दिखाया, क्या ये जश्न मनाने की बात नहीं है या फिर तुम सच में उससे प्यार करती हो? युआन कहती है हाँ मैं उससे प्यार करती हूँ, मैं उसे इतना पसंद करती हूँ कि लगभग मैं उसके लिए मर ही गई थी, लेकिन अब भाग्य की डोरी टूट चुकी है, इसीलिए हम फिर से अजनबी बन गए हैं। तभी पेन कहता है मैं तुम्हें एक और रहस्य बता दूँ, तुम दोनों के बीच में जो भाग्य का तार था वो मैंने नहीं बनाया था, वो तुम दोनों के बीच में पहले से ही था। युआन कहती है ये कैसे हो सकता है? पेन कहता है मुझे पता नहीं है, लेकिन तुम्हारा साथ होना तय है तो यह भाग्य की डोरी फिर से जुड़ सकती है। तभी युआन का भाई चिल्लाते हुए आता है और कहता है कि प्रतियोगिता का परिणाम आ गया है। तभी पेन युआन को वहां से ले जाता है। तभी कोई पीछे से आता है और युआन के भाई के सिर पर जोर से मारता है और उसे बेहोश कर देता है। अब सीन अकेडमी का दिखाया जाता है जहां पर सारे लोग आ चुके थे। तभी वह अनाउंसमेंट की जाती है कि छिंगयू अकेडमी से फोंगिन पवेलियन की जो युआन इस प्रतियोगिता की विजेता है। तभी युआन वहां आ जाती है। उसके आते ही एक और अनाउंसमेंट होती है, अगर किसी को परिणाम से दिक्कत है तो वो यहाँ आकर विजेता से लड़ सकता है। तभी एक मास्क पहना हुआ आदमी वहां आ जाता है और वहां जाते ही जो युआन पर हमला करने लगता है, जिससे जो युआन बच निकलती है। तभी जो युआन कहती है उसकी चाल काफी परिचित होती है। तभी हमें जू डेंग दिखाया जाता है जो कि अपनी कठपुतली के धागों से उस आदमी को कंट्रोल कर रहा था। वहीं दूसरी ओर युआन उस आदमी पर अटैक करती है, इसकी वजह से उसका मास्क निकल जाता है। जो आदमी कोई और नहीं युआन का भाई होता है। तभी युआन कहते हैं भाई ये आप हो? तभी युआन का भाई युआन पर फिर से अटैक करने जाता है। तभी वो उसकी गर्दन पर कठपुतली का धागा देख लेती है।
और कहती है ये फिर से जूडेंग है। तभी वो कठपुतली का धागा तोड़ देती है। तभी युआन के भाई के मुंह से खून निकलने लगता है। युआन उसके पास जाने की कोशिश करती है पर वो उसे अपने पास नहीं आने देता। तभी युआन कहती है कि अभी भी एक कठपुतली का धागा है। तभी जूडेंग कहता है कि हमारी आखिरी लड़ाई के बाद मैंने अपना खेल बदल दिया। यह अदृश्य धागा उसके जीवन से जुड़ा हुआ है और उसका जीवन और मृत्यु मेरे हाथ में है। तभी युआन का भाई युआन को मारने जाता है। तभी वो अचानक से नीचे गिर जाता है। तभी युआन अपने भाई के पास जाती है। वही दूसरी ओर ये सब लैंग लैंग ने किया था। और कहता है जूडेंग आखिरकार मैंने तुम्हें ढूंढ ही लिया। जूडेंग कहता है निंग लैंग तुम अभी भी लापरवाह हो, ये कितनी शर्म की बात है। मैं और मजा करना चाहता था अपने नए खिलौने के साथ। लैंग लैंग कहता है तुम्हारा क्या मतलब है? जूडेंग कहता है क्या तुम मेरे हाथ में ये धागा देख रहे हो? ये जो पिंग के जीवन से जुड़ा हुआ है जो कि तुमने तोड़ दिया है, इसीलिए वो मर चुका है। लैंग लैंग कहता है तुमने क्या कहा? फिर मिस लिन कहती है वो तुम्हें बहकाने की कोशिश कर रहा है, उसकी चाल में मत आओ। जूडेंग कहता है ठीक है, ये वो कठपुतली का धागा है, इसे तोड़ दो। तभी मिस लिन लैंग लैंग से कहती है लापरवाह मत बनो, जो पिंग से लड़ने के लिए वहाँ जो युआन है, हमें बस जो पिंग को बचाने का तरीका ढूंढना है। तभी जूडेंग कहते हैं तुम मुझे रोक सकते हो अपने पावर वर्ड के साथ। तभी वो अपने कठपुतली के धागे की मदद से निंग लैंग के गले को पकड़ लेता है और उसे उठाकर नीचे फेंक देता है और फिर मिस लिन के गले को भी पकड़ लेता है। तभी जूडेंग कहता है ली यान तुम्हारी बहुत परवाह करती है, तुम्हारे पास कैसा दिल है। तभी लैंग लैंग कहता है उसे जाने दो। जूडेंग कहता है तुम मुझे ज्वाइन कर लो और फिर तुम पावर वर्ड का अभ्यास कर सकते हो और उन लोगों की रक्षा कर सकते हो जिन्हें तुम बचाना चाहते हो और उन लोगों को मार डालो जिन्हें तुम मारना चाहते हो। कोई नियम नहीं होगा। क्या ये अच्छा नहीं है? तुम्हारे पास शक्ति है पर तुम उसका उपयोग नहीं करते, इसीलिए तुम आसान निशाना बन जाते हो। वही दूसरी तरफ योन कहती है भाई मैं जूडेंग को ढूंढकर उसकी कठपुतली बंद कराती हूँ। तभी जूडेंग योन के भाई को फिर से खड़ा कर देता है और युआन को जोर से मारता है, जिसकी वजह से युआन के मुंह से खून निकलने लगता है और वो बेहोश हो जाती है। तभी एपिसोड खत्म हो जाता है। नेक्स्ट एपिसोड के लिए like share and subscribe and thank you for watching full video.